फ्री बुक और फ्री वीडियो सॉल्यूशंस। हाँ दोस्तों, सीजीएल 2022 जो मेंस देने वाले हैं और सीएचएसएल जो मेंस देने वाले हैं नेक्स्ट ईयर, उनके लिए बहुत ही ग्रेट रिवॉल्यूशन है ये। पूरी बुक फ्री में दे रहा हूं और उनके एक एक क्वेश्चन के वीडियो सॉल्यूशंस। अब इसके साथ सिलेक्शन लेना है इस बार, आपको जो सपोर्ट चाहिए ना, जो हेल्प चाहिए, जो हेल्प मैं आपकी कर सकता हूं, मुझे कमेंट करके बता देना, मैं तैयार हूं। हमारी पूरी टीम बहुत मेहनत कर रही है और ये एक नई रिवोल्यूशन है, नई क्रांति है। अब भारत का कोई भी बच्चा पीछे नहीं छूट जाए यार। जो बच्चा मेहनत कर रहा है ना, उसको सिलेक्शन लेना है, सिलेक्शन लेना है। आग लगा देंगे, तैयार है ना सब? यस। और एक छोटा सा सेशन रख रहा हूं मैं, इसको आप पूरा देखना, बहुत सारी चीजें मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा। स्ट्रेटजी का, एनालिटिक्स का क्या रोल है, कैसे इस बुक को प्रिपेयर किया है और इसकी पूरी बुक की फ्री पीडीएफ आपको कैसे मिलेगी, कहां मिलेगी, कैसे आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। एक एक क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी फ्री में प्रोवाइड करवाऊंगा। वो कब होगा, कैसे होगा, कहां कहां पे आप उसको एक्सेस कर सकते हो, वो सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। और ये जो बुक है मेंस की, ठीक है ना, ये बुक बेस्ट बुक है, ये यूनिक है, आज तक मार्केट में ऐसी बुक नहीं आई है, ये दावे से बोलता हूं मैं। तो ये क्यों है वो सारी चीजें समझाऊंगा। ये सिलेक्शन में कैसे हेल्प करेगी, आपका सबसे बड़ा साथी ये बुक बनने वाली है, तो वो कैसे हेल्प होगा, कैसे आप आगे बढ़ोगे, सिलेक्शन लोगे, सारी चीजें समझाऊंगा। पीवाईक्यूज क्यों जरूरी है ये भी समझेंगे। जिन बच्चों ने अभी सीजीएल प्री दिया है, ठीक है, और जो बच्चे पीवाईक्यूज पढ़ के गए हैं उनको पता है, बहुत सारी पीवाईक्यूज करवाए हुए हैं, तो उनको पता है कि पूरा पेपर उन्हीं पे बेस्ड था और यही आगे होने वाला है। इसलिए पीवाईक्यूज बहुत बड़ी ताकत है, आपको उन पे फोकस करना है। और जो लेटेस्ट पैटर्न है, 60 क्वेश्चन 60 मिनट में करने इस बार मैथ्स और रीजनिंग के, तो आपका स्पीड बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा। उसमें पीवाईक्यू कैसे हेल्प करेंगे, कैसे वो स्टैंडर्ड पैटर्न, कैसे स्टैंडर्ड क्वेश्चंस से आप अपनी स्पीड बढ़ा सकोगे, वो हम समझेंगे। पूरी बुक के जो 2800 क्वेश्चंस हैं, एक एक सिंगल सिस्टमेटिक वे में आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। और जो बच्चे बोलते हैं कि सर हमें हार्ड कॉपी चाहिए, हम अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है, तो उनके लिए वो कैसे परचेज कर सकेंगे, ये हार्ड कॉपी भी आ गई है। 512 पेज है टोटल, ठीक है ना, 512 पेज 2800 क्वेश्चंस के, और हर एक क्वेश्चन में दो दो तीन तीन तरीके से सॉल्यूशन दे रखे हैं। तो ये सबसे बड़ा साथी बनने वाला आपका सबसे बड़ा साथी सिलेक्शन के प्रोसेस में, तो वो कैसे परचेज कर सकेंगे वो सारी चीजें भी समझाऊंगा और आपको क्यूआर कोड भी दे दूंगा स्कैन करने के लिए। तो अब इसको एक बार समझते हैं।
कि ये पूरी प्रोसेस क्या है, कैसे हम आगे बढ़ेंगे। और ये सबसे बड़ी चीज बाइलिंगुअल है, हिंदी में भी है इंग्लिश में भी है। जो क्वेश्चंस हैं सेम, एक ऊपर इंग्लिश है नीचे हिंदी है। सॉल्यूशंस में भी दोनों को ध्यान में रखा है, जहां हिंदी रिक्वायर्ड है वहां हिंदी में भी दिए और इंग्लिश में भी दिए हैं। तो आप जो बच्चे हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं दोनों के लिए बेनिफिशियल है। और क्या चीजें जो इसको यूनिक बनाती हैं वो मैं आपको एक बार समझा देता हूं। जो 2010 में सीजीएल का नया पैटर्न आया था, ठीक है ना, तब से लेकर 2021 तक के सारे sets with basic solution given है, विद नियोन अप्रोच गिवन है, <clears throat> ठीक है ना। और नियोन का दूसरा नाम ट्रस्ट है। हमने हमेशा बच्चों के ट्रस्ट के साथ आगे बढ़े हैं और बच्चों का ट्रस्ट ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है। यहां कंप्लीट एनालिटिक्स दिया है, वो भी समझाऊंगा मैं कि एनालिटिक्स में क्या दिया है और वो एनालिटिक्स क्यों जरूरी है। यदि आप अपनी स्ट्रेटेजी बनाना चाहते हो सिलेक्शन की तो आपको एनालिटिक्स बहुत हेल्प करेगा, वो मैं समझाऊंगा अभी, आपको पीडीएफ भी दिखाऊंगा। Basic formule solutions, complete basic solution दिए हैं और उसमें भी दो दो तीन तीन तरीके से समझाए। क्यों? क्योंकि बच्चे बोलते थे कि सर हम डायरेक्ट नियोन अप्रोच नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि बचपन से लेकर जो स्कूलिंग की है, जो स्कूल्स में पढ़े हैं, वहां पे हमने बेसिक फॉर्मूला ही तो पढ़ा है। तो पहले आपको बेसिक फॉर्मूला सिखाऊंगा, उसके बाद नियोन अप्रोच पे बात करेंगे। नियोन अप्रोच वो स्मार्ट तरीके हैं, वो स्मार्ट अप्रोचेज हैं जिनसे आप एग्जाम में बहुत फास्ट आंसर करोगे। वो आपकी मेंटल स्पीड, मेंटल कैलकुलेशन को बढ़ाने का जो तरीका है वो नियोन अप्रोच है। नियोन मतलब नया, ठीक है ना, नियोन है इसका मतलब नया है, मतलब नए तरीके, नई बातें, नए स्ट्रेटजी, नए एनालिटिक्स से सिलेक्शन की तरफ आगे कैसे बढ़ना है, ठीक है। और ये लेटेस्ट तो है ही, जो एसएससी, सीपीओ, सीएचएसएल सारे एग्जाम के लिए ये हेल्पफुल होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें सीपीआर डिस्कस किया है, वैदिक मैथ्स की थॉट प्रोसेस डिस्कस किया, लिख के दिया मैंने ये सारी चीजें, अभी दिखाऊंगा रुको। और नंबर लाइन पे कॉन्सेप्ट को समझा है। नंबर लाइन, जो हम नंबर लाइन देखते हैं ना बचपन में सीखते हैं, उस नंबर लाइन पे मैथमेटिकल फॉर्मूलाज को कैसे एडजस्ट किया जा सकता है, नंबर लाइन की हेल्प से कैसे फास्ट सोल्व किए जा सकते हैं, वो सारी चीजें मैंने लिख के दी हैं यहाँ पे, ठीक है। और ये थोड़ा सा बता दूं, ये एक रिवॉल्यूशन है, एक क्रांति है जो मेरे माइंड में बहुत सालों से चल रही है। वो समझता हूं। सीजीएल 2011 में मेरी ऑल इंडिया रैंक 24 थी, ऑल इंडिया रैंक 24, राजस्थान का टॉपर था।
इनकम टैक्स इंस्पेक्टर जयपुर में स्टार्ट किया था मैंने जॉब, फिर जॉब छोड़ा, तब माइंड में एक ही चीज थी, एक ही विजन था कि भारत के हर बच्चे तक हर घर शिक्षा होनी चाहिए, हर बच्चे तक वो चीजें अवेलेबल होनी चाहिए जिनसे वो अपना जीवन, अपना करियर, अपने परिवार की जो स्थिति है, आर्थिक स्थिति, वो सुधार सके, वो इंप्रूव कर सके। उसमें मैं क्या रोल प्ले करूंगा, ये वो रिवोल्यूशन है। और 16 साल का एक्सपीरियंस है मेरा टीचिंग का। कैट, जीमैट, यूपीएससी, सीसैट में पढ़ा है मैंने, विजन आईएएस में, बैंक, एसएससी, हर एक एग्जाम को कवर किया है। तो यहां मैं टॉपर भी हूं, हर साल मेरे बच्चे टॉपर हैं और मैं 16 साल से बच्चों में रहा हूं, एक एक चीज मुझे पता है। तो ये जो इतना बड़ा एक्सपीरियंस है, इतना लंबा एक्सपीरियंस है ना, उसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि हजारों बच्चों को मैंने सिलेक्शन करवाया है। बच्चों में जो प्रॉब्लम्स फेस करते हैं उनको मैं डिस्कस करके गया हूं, एक एक चीज मुझे पता है। और इसीलिए जो अपना ऐप है उस पे जो क्लासेज होती है NEON CLASSES ऐप पर, वहां मैं पर्सनलाइज अटेंशन की क्लास रखता हूं, जिसमें बच्चों को जो प्रॉब्लम आती हैं, जैसी प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको मैं डिस्कस करता हूं। क्योंकि इतना लंबा एक्सपीरियंस और ये ऑल इंडिया टॉपर, दूसरा एग्जाम्पल नहीं मिलेगा आज, आज आपको इंडिया में, समझ रहे हो। और हर साल बच्चे टॉपर हैं मेरे, ठीक है। तो ये जो एक्सपीरियंस है ना, यहां से आपको ये चीज सीखने को मिलेगी कि सिलेक्शन क्या है। सिलेक्शन एक प्रोसेस है दोस्तों, किसी सब्जेक्ट में मास्टरी हासिल करना सिलेक्शन नहीं होता। सिलेक्शन क्वेश्चन सोल्व करने से सिलेक्शन नहीं होता। यदि आप क्वेश्चन सोल्व करना सीख गए और आप सोचो सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं होगा। एक एक, एक चीज बताओ, जो बच्चा 3-4 साल से तैयारी कर रहा है, मान लो सीजीएल की तैयारी कर रहा है, तो क्या उसके पास नॉलेज की कमी है? क्या उसके पास नॉलेज की कमी है? नहीं। उसने बहुत सारा पढ़ लिया, नॉलेज उसके पास बहुत बहुत ज्यादा है, वो बजाय उसके जो पहली बार तैयारी कर रहे हैं। लेकिन हम देखते हैं जो पहली बार तैयारी करते हैं वो भी टॉपर बनते हैं, और बच्चे 3-3 4-4 साल बाद भी सिलेक्शन नहीं ले पाते। क्यों? क्योंकि उनको ये नहीं पता कि जो नॉलेज उन्होंने लिया है, जो नोट्स बनाए हैं, जो गेन किया नॉलेज, उसको सिलेक्शन में कैसे बदला जाए। ये चीजें सिखाता हूं मैं, समझ रहे हो ना, ये चीजें सिखाता हूं। और आईआईटी वाले बच्चों तक को पढ़ाया यार। तो जो एक्सपीरियंस है, जो मेरा स्टाइल है टीचिंग का, वो सिलेक्शन ओरिएंटेड है। यदि आपके मन में आग है, मेहनत करने के लिए तैयार हो, आओ मेरे साथ इस क्रांति में मेरे साथ शामिल हो जाओ और सिलेक्शन लो। समझाऊंगा कि एक एक चीज कैसे हमें आगे बढ़ना है। ये पॉइंट क्लियर है। अब मैं एक बार आपको जो पीडीएफ है वो भी दिखा देता हूं, ठीक है। ये बुक का पीडीएफ दिखा रहा हूं मैं, ये बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएगा। जो सेट्स हैं वो तो स्टार्ट हो गए हैं। और एक चीज और, इतनी सारी मेहनत हो रही है यार। ये जो बुक है ना, मेरा 16 साल की तपस्या है, जो रिसर्च मैंने किया है उसकी तपस्या है ये, और मैं आपको फ्री में दे रहा हूं, ठीक है ना, बिल्कुल फ्री। और वीडियो सॉल्यूशंस भी फ्री में आपको प्रोवाइड करवाने जा रहा हूं, समझ रहे हो। तो अब आपका इतना करते हुए बनता है कि जो भी बच्चे ये इसका हार्ड कॉपी उसको ऑफलाइन अमेजन या फ्लिपकार्ट से मंगवाते हैं, ठीक है ना, वो एक 5 स्टार रेटिंग दें और एक अच्छा सा रिव्यू दें। और आप यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे, चाहे अपने रिव्यू में ये मेंशन करो कि आप क्या-क्या इंप्रूव कर रहे हो मेरे साथ। और ये वादा है मेरा आपका मैथ्स का देखने का, मैथ्स को सोल्व करने का और सिलेक्शन तक कैसे जाना है, ये नजरिया बदल दूंगा, ये वादा है, ठीक है। तो जो आपका एक्सपीरियंस है ना वो शेयर करो, ताकि जो नए बच्चे आए उनको पता चले कि कौन असली में मेहनत कर रहा है और कौन बच्चों को पागल बना रहा है, ठीक है ना। ये आपकी जिम्मेदारी है दोस्तों। और अब जो मेहनत है वो आपको यहां पे बिल्कुल दिखेगी। हाँ, एक पॉइंट और, जो मेरे बच्चे हैं, जो नियोन परिवार के बच्चे हैं, जो भारत का हर वो बच्चा जो अफोर्ड नहीं कर सकता एजुकेशन, उसके लिए चीजें फ्री हैं। लेकिन किसी पब्लिशर के लिए या किसी एजुकेटर के लिए या किसी फैकल्टी के लिए फ्री नहीं है भाई। मेरा कॉपीराइट है, 16 साल की मेहनत है मेरी, ठीक है ना। तो यदि कोई भी इनको, मेरे मेथड्स को, मेरे सॉल्यूशंस को, इस बुक को कॉपी करके बेचता है तो वो कॉपीराइट क्लेम करूंगा मैं। और इसमें दोस्तों आप ही मेरी ताकत हो, आप ही मेरे साथी हो, आप ही मेरे सखा हो। आपको ध्यान रखना है कि कोई कॉपी ना करे और इसको ज्यादा से ज्यादा बच्चों में शेयर कर देना, इस पीडीएफ को ज्यादा से ज्यादा बच्चों को बता देना ताकि कोई कॉपी ना कर पाए, ठीक है ना। रिसर्च करके, रात दिन एक करके मेथड्स लिखना, नई बुक तैयार करना, नई स्ट्रेटजी, नए तरीके इजाद करना आसान नहीं है, समझ रहे हो ना। लेकिन नियोन में हम बहुत मेहनत कर रहे हैं। मैंने पूरा जीवन आपके पढ़ाई के लिए, आपके इंप्रूवमेंट के लिए दिया है। आज भी रात को 2-3 बजे तक मैं रिसर्च करता हूं, पढ़ता हूं, वो यहाँ पे झलक रहा है, ठीक है। तो और ऐसे लोग बहुत हैं जो टॉपर्स खरीद लेंगे, जो इधर उधर की मेहनत को कॉपी कर लेंगे और अपने नाम से बेचेंगे। ऐसे लोगों की कमी नहीं है आज, आपको भी पता है सब बातें। तो ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चों में शेयर करो और आप उनको पर्सनली बताओ कि नियोन पे इतनी मेहनत के साथ ये बुक्स तैयार हुई हैं, ठीक है। और अब मैं एक बार आपको इंडेक्स दिखा देता हूं, ये पूरी इंडेक्स है। ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। पूरे जो 28 सेट्स हैं, एक एक सेट का डिटेल्ड एनालिसिस दिया है कि इस पूरी बुक में नंबर सिस्टम के 118 क्वेश्चंस हैं, एवरेज 4-5 क्वेश्चंस हैं, एक एक सेट में कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं ये डिस्कस किया है। जैसे प्रोग्रेशन है, अभी दोबारा है देखो, अम, इसमें 8 अगस्त वाले में प्रोग्रेशन के 4 क्वेश्चन थे, बाकी पिछले कई सालों से नहीं आ रहा है। लेकिन ये प्रोग्रेशन है ये 2010-11 में आता था। जैसे मैं अभी आपको 10-11 वाला सेट दिखाता हूं, ठीक है ना।
ये सत्रह वाला हो गया, ठीक है। ये एक एक पेपर का एनालिसिस दिया यार, ठीक है ना। ये दस वाला हो गया, देखो पांच छह, दो हजार ग्यारह में छह क्वेश्चन थे प्रोग्रेशन के, फिर चार तीन चार, तो जो नंबर सिस्टम ये प्रोग्रेशन के, ठीक है ना, ये रे दो हजार दस में भी थे। तो जो वेरिएशंस है ना वो आप बहुत आसानी से समझ पाओगे। ये एनालिटिक्स बहुत जरूरी है आपको अपनी सिलेक्शन की स्ट्रेटेजी बनाने में, ठीक है ना। जो समझदार इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं जिनका एक्सपीरियंस होता है ना, वो ये ये रिसर्च अपने आप करते हैं। ये मैंने करके दे दिया आपको, ठीक है ना। यहां से आप अपनी स्ट्रेटेजी बना सकते हो कि किस टॉपिक के कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं, क्या वेटेज है। जैसे ज्योमेट्री के 370 क्वेश्चंस हैं, क्या एवरेज चल रहा है, कब एवरेज बढ़ा है, कब घटा है। एल्जेब्रा के 226 क्वेश्चंस हैं, मेंसुरेशन के दो हैं, ट्रिगो के 213 क्वेश्चंस हैं। और ट्रिगो में आप देखोगे कि नौ दस नौ दस ये क्वेश्चन चल रहे हैं। तो यहां से बहुत लंबा एक्सपीरियंस के साथ ही टेबल्स बनाई है। और जो अभी लेटेस्ट है उसकी बात कर लें, जो 8 अगस्त को एग्जाम हुआ था उसमें क्या पैटर्न रखा है वो समझा देता हूं। ये जो सिलेबस अभी एसएससी ने रिलीज किया नए पैटर्न का, उसी पैटर्न पे अरेंज किया है, ठीक है ना, बिल्कुल उसी पैटर्न पे चीजों को अरेंज किया है। सबसे पहले नंबर सिस्टम आएगा, ठीक है ना। नंबर सिस्टम के चार क्वेश्चन और सीक्वेंस एक से चार रखिए। प्रोग्रेशंस इसके चार क्वेश्चन हैं, इनकी पांच से आठ सीक्वेंस रखिए। अब यहां से इसका बेनिफिट ये है, मान लो कोई बच्चा बोले कि सर मैं टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन देखना चाहता हूं, तो आप आओ यहां पे टाइम एंड वर्क हर सेट में 20 नंबर पे मिलेगा और इसके चार क्वेश्चन और इसके सीक्वेंस भी है 42, 43, 44 और 45, ये चार क्वेश्चन टाइम एंड वर्क के मिलेंगे हर सेट में। इसी तरह से मान लो आपको लगे सर मुझे टाइम एंड वर्क पूरा एक दिन में सोल्व करना है, आओ, आपको एक एक क्वेश्चन को ढूंढने की जरूरत नहीं है। जो एक सेट वाइज, एक टॉपिक वाइज, एक पेपर वाइज, ऐसे जो बुक्स दो दो बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना, टू इन वन है ये। ये इसकी सबसे बड़ी ब्यूटी है, यूनिक बनाती है, एक एक चीज का एनालिसिस है आपके पास, ठीक है ना। आप आओ, आप टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन देखो, हर सेट में आपको एक ही सीक्वेंस में मिलेंगे, फटाफट सोल्व कर दो। जब आप उसको सेट वाइज समझोगे तो इसका बेनिफिट ये है कि आप कंपेरेटिवली एनालिसिस कर पाओगे कि जब एक टॉपिक के क्वेश्चंस आसान आते हैं तो किस टॉपिक के क्वेश्चंस टफ आ रहे हैं, समझ रहे हो ना। ऐसा नहीं होगा कि सारे क्वेश्चंस टफ आ रहे हैं, ऐसा भी नहीं होगा कि सारे आसान आ रहे हैं। तो वो जो आपका रिसर्च बनेगा वो आपको सिलेक्शन में हेल्प करेगा। जब आप मेंस में बैठोगे तो आपको पता रहेगा कि यार ये दो पांच क्वेश्चन टफ आ गए तो इतने क्वेश्चन आसान आने चाहिए, ठीक है। तो बहुत डिटेल में आपके लिए ये रिसर्च दे दिया है।
और ये जो पेपर है ये इस टाइप से आपको पीडीएफ में सीक्वेंस मिल जाएगी। ये पहले नंबर सिस्टम, फिर नंबर सिस्टम, ठीक है ना, फिर नंबर सिस्टम, ये चार क्वेश्चन थे, फिर प्रोग्रेशन आ गए, सीरीज वाले क्वेश्चन आ गए, ठीक है ना। तो ऐसे ही पूरा का पूरा जो सीक्वेंस अभी मैंने टेबल बताई थी उसी सीक्वेंस पे, और आज जितने भी पेपर अपने पीडीएफ में प्रोवाइड करवा रहा हूं सभी में ये सीक्वेंस फॉलो हो रही है। तो आप कोई भी पीडीएफ उठा लो, उसमें आपको सिस्टमेटिक मिल जाएगा। तो सबसे लास्ट में डीआई मिलेगा हर जगह। ये आंसर किया गई। सॉल्यूशंस पे बहुत डिटेल में काम किया है, ठीक है ना। दो दो तीन तीन तरीके से सोल्व करवाया है। जैसे मैं एक आपको बात करें इनकम की और एक्सपेंडिचर वाला जो क्वेश्चन है कि फूड पे इतना हो रहा है, सेविंग्स पे इतना है, क्लोथिंग पे इतना एक्सपेंडिचर है, तो ये पूरा डिटेल में समझा दिया, एक एक चीज डिटेल में समझा दी। फिर इसी को छोटा और बेसिक से छोटा फास्ट कैसे किया जा सकता है वो ऑल्टरनेटिवली में समझा दिया कि ये भी बेसिक है लेकिन इसको भी आप फास्ट कर सकते हो दूसरे तरीके से, ठीक है। फिर ये आगे आपको न्यू अप्रोच भी बता दिया कि आप और भी फास्ट करना चाहो तो आप कैसे कर लोगे, ठीक है। ऐसे ही जो चाहे सीपी हो, प्रॉफिट हो, एसआईसीआई हो, हर टाइप पे, जैसे ये क्वेश्चन है तो यहाँ पे न्यून अप्रोच भी दो दो दे दिए हैं कि एक तो आप ये जो डायरेक्ट रिलेशन है इसको ध्यान में रख लो, चाहे आप इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट की फॉर्म में लगा दो। ये ऑल्टरनेटिवली दे दिया है कि यहाँ पे पूरा डिटेल में समझाया। ये देखो इतना बड़ा बनता है, एक तो डिटेल बेसिक एक एक स्टेप जो आप एग्जाम में करते थे, कॉलेज में करते थे, स्कूल्स में करते थे, वो मेथड भी दे दिया। फिर इसको अल्टरनेटिव भी दे दिया कि आप इसको रेस जो एस आई सी आई के जो फॉर्म बनती है उनको डायरेक्ट कैसे देख सकते हो, और फिर यहाँ NEON अप्रोच भी दे दिया, ठीक है। कि इसका डिजिट सम ये बनना चाहिए, इसमें लास्ट डिजिट ये आनी चाहिए, इसको हम ऐसे फास्ट कर सकते हैं, वो सारे मेथड्स यहाँ पे समझा दिए हैं आपको, ठीक है ना। तो 2800 क्वेश्चंस को इस लेवल पे अरेंज करने में ना रात दिन एक किया है, समझ रहे हो, बहुत लंबा टाइम लगा है। 2010 से ये चीजें मैं तैयार कर रहा हूं। हालांकि बहुत पहले बना सकता था, लेकिन जॉब और इन सब की वजह से इतना टाइम नहीं लगा, समझ रहे हो, इतना टाइम नहीं दे पाया मैं कि जॉब भी कर रहा था। जब से मैंने जॉब छोड़ी है तब से जो सपना लिया था रिवोल्यूशन का, तब से फिर मेरे सीने में एक आग लगी हुई है, और ये आग आपके सीने में भी लगा के मानूंगा दोस्तों। इस दुनिया में आए हो ना तो कुछ करके जाना है, कीड़े मकोड़े की जिंदगी जीने नहीं आए थे यहाँ पे, एक अच्छी जिंदगी, रेस्पेक्ट की जिंदगी वो जी के जाएंगे, ठीक है। और उसमें है ना आग लगा दूंगा, सच बता रहा हूं। इतना सारा कंटेंट फ्री में दे रहा हूं, इतने वीडियो फ्री में दे रहा हूं, इतनी पीडीएफ विद सॉल्यूशन पीडीएफ है, सिस्टमैटिक अपडेटेड, कहीं नहीं मिलेगा, किसी चैनल पे नहीं मिलेगा।
अब ये आपका कर्तव्य बनता है, ये आपकी गुरु दक्षिणा बनती है कि आप फैलाओ, बोलो मुझे कमेंट करके कि सर हम आपके साथ हैं, इस रिवोल्यूशन में सिलेक्शन लेंगे। एक एक चीज को डिटेल में डिस्कस किया है, दो दो तीन तीन मेथड, ठीक है ना, मजाक नहीं है इस लेवल पे बुक तैयार करना। और दावे से बोलता हूं ऐसी बुक आज तक नहीं बनी है, आज तक नहीं बनी, इतना सिस्टमेटिक, इतने अलग अलग तरह के सॉल्यूशंस। ये देखो एक बार, ये एल्जेब्रा में डायरेक्ट फॉर्मूला, ऑल्टरनेटिवली और दूसरे तरीके से कैसे देख सकते थे, और नियॉन अप्रोच वैल्यू पुट करके कैसे कर सकते थे, समझ रहे हो। हाँ, जो ज्योमेट्री में क्या किया है, यहां नियॉन अप्रोच भी दो दो दे दिए हैं कि यदि आप वैल्यू पुट करो तो भी दो तरीके से आप वैल्यू पुट कर सकते हो। ज्योमेट्री में आपको स्टैंडर्ड ट्रायंगल्स दे दिए हैं, ठीक है ना, जो स्टैंडर्ड फिगर्स हैं वो समझा दिए हैं कि आप कैसे स्टैंडर्ड फिगर्स की हेल्प से आंसर कर सकते हो। यहां जो मेंसुरेशन है उसमें समझा दिया है, ठीक है, इसमें भी नियॉन अप्रोच दो लगा दिए हैं। पहला ये देखो बेसिक सॉल्यूशन हुआ, ठीक है, फिर एक आर्ग्यूमेंट दिया आपको, और फिर नियॉन अप्रोच की ये आठ और सात के मल्टीपल से भी हो सकता था, ठीक है ना। अब जरूरी नहीं कि सब जगह ही आठ और सात का मल्टीपल लगे, लेकिन जहां जहां अप्लाई होगा, जैसे जैसे अप्लाई होगा, वो सारी की सारी चीजें समझा दी हैं, और इन्हीं लेवल पे आपको इनके वीडियो सॉल्यूशंस मिलेंगे, ठीक है। अब यहां देखो एक बार, ये रेडियस और वॉल्यूम का रिलेशन है, हाइट रेडियस और वॉल्यूम का, तो ये पहले बेसिक बता दिया, फिर ऑल्टरनेटिवली रेशियो में ले जाके कैसे करोगे वो बता दिया, ठीक है, और फिर नॉन अप्रोच थॉट प्रोसेस भी लिख दिए कि सर्कल की रेडियस यदि दो गुना कर दी जाए तो एरिया चार गुना हो जाता है, पता है सबको, इस रेडियस डबल की तो एरिया चार गुना हो जाएगा, ठीक है ना। कोन के बेस को चार गुना करने पर वॉल्यूम चार गुना हो जाएगा यदि हाइट कांस्टेंट है तो, ठीक है ना। जो बच्चे पढ़ चुके हैं ना वो तो रिलेट कर पाएंगे, जो बच्चा नया हो सकता है उसको नहीं समझ में आए। यदि हाइट भी बढ़ते तो वॉल्यूम भी उसी रेशो में बढ़ेगा, तो नया कोन का वॉल्यूम ये बनेगा। डन, हटा, ये एटीट्यूड दिया यहां पे, हटा हटा साउंड की घटा, बहुत मेहनत के साथ बनाया। ग्यारह का मल्टीपल है तो एक ही ऑप्शन है, समझ रहे हो। जहां जहां जो जो अप्रोच आप सोच सकते थे वो बता दिया है, ये पूरा डिटेल में समझा दिया वैल्यू पुट करके, और डायरेक्ट जो आइडेंटिटी है ट्रिगो में वो बता दिए हैं, ठीक है। तो इस लेवल पे सारी चीजें आपको तैयार करके दे दी हैं, पूरे अट्ठाईस सौ क्वेश्चंस। और मैं आपको दावे से बोलता हूं, यदि अट्ठाईस सौ क्वेश्चंस आपने सोल्व कर लिए, ये पूरी बुक आपने सोल्व कर ली है और इनकी वीडियो सॉल्यूशन देख लिए हैं, इसमें आपने जो जहां जहां प्रॉब्लम आई वहां आपने मार्क कर लिया है, अपने नोट्स की फॉर्म में इसको बना लिया है, तो ये सबसे बड़ा साथी है आपका मेंस का, और इस साल सिलेक्शन लेना है, ठीक है। अब और आगे मैं थोड़ा सा और समझा देता हूं।
ठीक है, ये इंग्लिश की बुक भी आ रही है भाई बहुत जल्दी, ठीक है ना। जो मेंस के सेट्स हैं उनकी बुक भी बहुत जल्दी आने वाली है, ठीक है, और इनकी पीडीएफ सारी प्रोवाइड करवा देंगे, ठीक है। अब पीवाईक्यू पे बात करें तो 10 घंटे, 24 घंटे, 13 घंटे ये बड़ी बड़ी क्लासेस दी हैं और बहुत ही सिस्टमेटिक। मेंस में सेंटेंस इंप्रूवमेंट 2010 से लेकर आज तक है ना 600 क्वेश्चंस एक वीडियो में दे दिए। ये 10,000 वोकेब के 24 घंटे की क्लास है। यदि आप ये पूरा ले, कर लेते हो ना, कुछ नहीं बचना, फिर इंटरेस्ट आ जाएगा वोकेब में। स्पोर्टिंग एरर 2010 से लेकर ये 20 तक के 21 तक के जो स्पोर्टिंग एरर है ना 500 क्वेश्चंस सारे समझा दिए एक वीडियो में। और इसी तरह से रीजनिंग के 10,000 क्वेश्चंस करवा दिए 347 पेपर से, और with PDF, with solution PDF. Maths, maths 15,000 question से, मजाक है, 15,000 क्वेश्चन से फ्री में यूट्यूब पे करवा दिए हैं। 490 प्लस पेपर सोल्व करवा दिए CHSL, CGL, CPO, GD, MTS, pre mains, कुछ भी तो नहीं छोड़ा यार। अब तो आपका सपोर्ट करना बनता है, अब तो आग लग जानी चाहिए मन में, सीने में कि सर सिलेक्शन लेंगे, और आपने जो प्रोवाइड करवा दिया ना उसके बाद नहीं रुकेंगे सर, ठीक है। और सपोर्ट करो यार, सपोर्ट करो। ये क्रांति है, एक नई आग है, आपके सपोर्ट के बिना ये जिंदा नहीं रह पाएगी। और मेरा ब्रांड एम्बेसडर अब आप हो, नियोन का जो भी ब्रांड एम्बेसडर है ना वो आज आप हो। हर एक बच्चा जो नियोन से जुड़ा है वो मेरा सैनिक है, मेरा सिपाही है, मेरा योद्धा है। आपको अब ये जंग जीतनी है। हमारे अगेंस्ट कौन है? बड़ी बड़ी कंपनियां। हमारे अगेंस्ट कौन है? वो लोग जो झूठ से बच्चों को धोखा दे के पागल बना के अपने कोर्स बेच रहे हैं, ठीक है ना, उन लोगों के साथ। वो लोग जो टॉपर्स खरीद के बच्चों को पागल बना देते हैं, एक साधारण बच्चा उन पर विश्वास कर लेता है। तो ये लड़ाई बहुत लंबी है, मुझे आपका सपोर्ट चाहिएगा। सपोर्ट केवल ये कि आप वीडियोज को लाइक करो, शेयर करो, रेटिंग दो और बोलो, कमेंट करके बोलो सर हम सिलेक्शन के लिए अब कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, हम आपके साथ हैं। ये अमेजन पे ये बुक आ गई है, जो बच्चे खरीद सकते हैं वो खरीद लो। ये फ्लिपकार्ट है, ठीक है ना, ये आप यहां से इसका स्क्रीनशॉट लेके भी, फोटो लेके क्यूआर कोड से आप पहुंच जाओगे। और ये NEON CLASSES है ऐप, ये यूट्यूब चैनल, ठीक है ना। जो बच्चा नया है वो यहाँ इसको चैनल को ज्वाइन कर ले, सारी क्लासेज यहाँ पे प्रॉपर वे में आने वाली हैं और सबको कंपाइल करके भी अरेंज करवा दूंगा। ये ऐप है, ठीक है, इस ऐप पर यहां से आप ज्वाइन कर लो, ठीक है ना, और जरूर ज्वाइन कर लेना। बहुत सारी पीडीएफ ई बुक्स फ्री हैं, इस ऐप पे भी ये आपको पूरी बुक फ्री मिल जाएगी, ठीक है ना। और भी बहुत सारी बुक फ्री है यार, बहुत सारा content with solution with systematic approach के साथ अपलोड किया हुआ है। और ये टेलीग्राम चैनल है, यहां टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो।
सेट वाइज तो पीडीएफ स्टार्ट हो गई है और जल्दी पूरा पूरा का पूरा कंपाइल होके आपको पीडीएफ मिल जाएगी पूरी बुक की। तो यहाँ से आप ये स्कैन करके ज्वाइन कर लोगे टेलीग्राम। और ये नियॉन बुक का टेलीग्राम है, यहाँ पे केवल और केवल पीडीएफ और ई बुक्स आ रही हैं। यहाँ पे क्विज वगैरह भी आती हैं डेली, ठीक है ना। तो आप दोनों ज्वाइन कर लो, यहाँ क्विज भी दो, उससे भी आपका इंप्रूवमेंट होगा। और फाइनली अब मैं ये कहूंगा कि यदि आप में आग है ना, तो हम आपके सिलेक्शन के लिए जी जान लगा देंगे। बहुत मेहनत कर रहे हैं यार, बहुत मेहनत कर रहे हैं। और ये क्रांति है दोस्तों, ये रिवोल्यूशन है। इस रिवोल्यूशन में आगे बढ़ना है, इस साल सिलेक्शन लेना है और बदल देनी अपनी जिंदगी। हम सब आपके साथ हैं। मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं, हाथ जोड़ के विनती करता हूं, मुझे सपोर्ट करो। मजाक नहीं है इतना सब कुछ फ्री में देना। मेरे साथ, मेरे पीछे कोई बड़ी कंपनियां नहीं है दोस्तों, बड़ी कंपनियां नहीं है। सारा पैसा, सारी चीजें ना मेरे मेहनत की कमाई से जा रहा है। सौ लोगों का स्टाफ है मेरे पीछे, उन सब का परिवार भी चलाना मेरी जिम्मेदारी होती है। तो अब आपका सपोर्ट चाहिए, आप शेयर करोगे, बताओगे दोस्तों को, और सिलेक्शन के लिए बहुत जी जान लगा दोगे। अभी तो शुरुआत है, ठीक है ना, शुरुआत है, आगे भी बहुत सारा कंटेंट मैं आपको देने वाला हूं। सिस्टमेटिक होगा, विद पीडीएफ होगा, विद सॉल्यूशन पीडीएफ होगा, यूट्यूब पे होगा। अब फाइनली मैं भगवान से ये प्रार्थना करता हूं कि आप सबका कल्याण हो, आप सब आगे बढ़ो जिंदगी में, आपने जो सपने देखे हैं वो पूरे करिए भगवान। और मैं भगवान से भी ये बोलूँगा कि मुझे भी प्रेरणा दें, मुझे भी साहस दें कि मैं हर उस बच्चे के लिए अपना जीवन में जो मैंने सपने लिए हैं वो पूरे करूं। जो बच्चा अफोर्ड नहीं कर सकता, जो आगे बढ़ना चाहता है, मैं उसके लिए अपना रोल प्ले कर सकूं। और मेरे अगेंस्ट कोई भी कैसा भी खड़ा हो जाए, कितना भी बड़ा हो जाए, मेरे अगेंस्ट खड़ा हो तो मुझे उससे लड़ने की ताकत दे भगवान। आप सबका कल्याण हो। धन्यवाद।